Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। हथेली में आधे चांद बनने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपको किसी व्यक्ति की किस्मत या उसका भाग्य जानना होता है तो आप उसके हाथों की रेखाएं जरूर देखते हैं। जिस प्रकार व्यक्ति के हाथों की रेखाएं उसके भूतकाल, वर्तमान और भविष्य के बारे में सभी बातें बताती हैं, उसी प्रकार हथेली में बनने वाले चांद की भी अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका मानी जाती है। यदि आपके हाथों में पूरा चांद, आधा चांद या सीधी रेखा बनती है तो यह आपके भविष्य के बारे में बहुत कुछ बताती है। तो आइए जानते हैं, यदि आपके हाथों में अर्धचंद्राकृति अथवा half moon साइन बनता है तो यह आपके भविष्य के बारे में क्या बताता है। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि हम इस चंद्रमा को अपने हथेलियों पर कैसे देख सकते हैं। दोस्तों, यह बहुत आसान है। यदि आपको अपने हाथों पर चंद्रमा बना हुआ देखना है तो आप अपनी छोटी वाली उंगली के नीचे से जो हृदय रेखा शुरू होती है, ये दोनों हाथों में देख लें। इसके बाद दोनों हथेलियों को पास ले जाकर हृदय रेखाओं को मिलाकर देखें कि आपके हथेली में किस प्रकार चांद बन रहा है। आपके हाथ में हृदय रेखाएं आपस में मिलती हैं या नहीं। दोस्तों, आपके हाथों में तीन तरीके की आकृति बनती है। एक तो पूरे चांद की, दूसरा आधे चांद की और तीसरा सीधी रेखा बनती है। आज के इस वीडियो में आपको आधे चांद बनने का फल बताऊंगी। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति के हथेलियों को जोड़ने पर आधा चंद्रमा बनता है तो खुश हो जाइए, यह अत्यंत सौभाग्य सूचक माना जाता है। दोस्तों, ऐसे व्यक्ति प्रतिभा के धनी माने जाते हैं। इनके अंदर गजब की आकर्षण शक्ति पाई जाती है। इनका दिमाग अत्यंत तेज होता है, परंतु यह करुणामय देखे जाते हैं। ऐसे लोग लव मैरिज में विश्वास करते हैं। ये लोग जीवन साथी के प्रति वफादार कहे जा सकते हैं। तो इनका वैवाहिक जीवन अत्यंत सफल माना जा सकता है, क्योंकि ये एडजस्ट करने में निपुण देखे गए हैं। इन्हें किसी भी परिस्थिति से एडजस्ट करना अच्छी तरह आता है। ये लोग स्वास्थ्य और फिटनेस पर काफ़ी ध्यान देते हैं। दोस्तों, ऐसे लोग गुस्सैल प्रकृति के भी देखे जाते हैं, परंतु जितनी जल्दी इन्हें गुस्सा आता है उतनी जल्दी ये शांत भी हो जाते हैं।
दोस्तों, यदि इनके कारोबार अथवा इनकी नौकरी की बात करें तो अक्सर इन लोगों को अपने घर से दूर रहकर कारोबार या नौकरी करना पसंद होता है, या यूं कहें कि इनकी किस्मत में घर से दूर रहना ज़्यादा लिखा होता है। दोस्तों, ऐसे लोग अपने जीवन में दूसरों से अपनी भावनाओं को छिपाने की कोशिश करते हैं, या दूसरी भाषा में कहें तो इन लोगों को इंट्रोवर्ट पर्सनालिटी माना जाता है। ये अपने मन की बात जल्दी किसी से नहीं बताते। दोस्तों, जिस भी किसी व्यक्ति के हाथों में आधे चांद की आकृति बनती है, ऐसे लोग किस्मत के धनी माने जाते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में मान सम्मान, यश, पद, प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती रहती है। ऐसे लोग दोस्ती का संबंध बहुत बखूबी निभाते हैं। वैसे तो इनके मित्रों की संख्या काफ़ी कम होती है, परंतु मुश्किल परिस्थितियों में ये अपने दोस्तों का हमेशा साथ देते देखे गए हैं। दोस्तों, ये लोग अत्यंत व्यवहार कुशल होते हैं और अपने व्यवहार से सभी का मन मोह लेते हैं। दोस्तों, जिस भी किसी व्यक्ति के हाथों में आधे चंद्र की आकृति पाई जाती है, ऐसे लोगों में गजब की लीडरशिप क्वालिटी देखी जा सकती है। ये लोग नेतृत्व करने में निपुण पाए जाते हैं। ऐसे लोग विपरीत से विपरीत परिस्थितियों में हार नहीं मानते और डट कर सामना करते हैं और अंत में इनको विजय की प्राप्ति होती है। कुल मिला के ऐसे लोगों का जीवन सफल माना जा सकता है। दोस्तों, ये तो हो गई हथेली पर बनने वाले अर्धचंद्र आकृति का प्रतिफल। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि आपके हाथों में या तो पूर्ण चंद्र आकृति बने या अर्धचंद्र आकृति बने या सीधी रेखा बने, यह अपना पूर्ण प्रतिफल तभी प्रदान कर पाती हैं जब यह स्पष्ट और साफ-साफ हो। यदि इन आकृतियों के मध्य कोई अन्य रेखा आकर इसे काटती है या कोई जाल बना हुआ दिखाई पड़ता है या कोई बिंदु बना होता है, तो ये आकृतियां अपना पूर्ण प्रतिफल नहीं दे पाती। दोस्तों, इसलिए जब भी आप पूर्ण चंद्र, अर्धचंद्र अथवा सीधी रेखा बनी हुई देखें तो इसे बहुत ध्यान से देखें, तभी आपको इसका सटीक प्रतिफल प्राप्त हो पाएगा। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आपको हथेली पर बनने वाले पूर्ण चंद्र आकृति का रहस्य बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।